हेलो एवरीवन, मैं राजेश शर्मा आपको BHU का जो अभी 2021 में <coughs> केमिस्ट्री का एक पेपर है वो सॉल्व कराने जा रहे हैं Gyan Coaching Centre के ही प्लेटफॉर्म से। अब देखिए क्या होता है, पहली बात तो Gyan Coaching Centre में अब ये भी होने वाला है कि जो भी कोरोना वायरस जो अभी हुआ था 19 में, तो अगर जिसके फादर मदर अगर मान लीजिए एक्सपायर भी हो तो उनका फ्री education भी मतलब हम लोग प्रोवाइड करेंगे। और इसके बाद फिर आईआईटी का भी और NEET के भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, उनके साथ भी वही होगा जो BHU और ICAR, ठीक है, उन सब स्टूडेंट के साथ होगा। तो देखिए सब बिल्कुल नए, मतलब बिल्कुल कॉन्सेप्ट के साथ ये सारे <coughs> क्वेश्चन का सोल्यूशन होगा। तो ज़रा देखिएगा कि जैसे क्वेश्चन, क्वेश्चन इसमें किस टाइप के आते हैं और पूरा आपको करना होता है। जैसे मान लीजिए, और केवल कॉन्सेप्शनल है, बहुत से लोग कहते हैं कि अरे आ, ये मतलब कि आईआईटी के इक्विवेलेंट था, तो आईआईटी के भी क्वेश्चन पुराने पढ़ने पड़ते हैं, ध्यान रहे। हमने, हमारे पास बहुत पुरानी किताबें, किताबें बहुत पुरानी हैं, उसमें बहुत से मतलब जब एक अभी एक इसमें बताएँगे कि वो रुड़की इंजीनियरिंग में, पहले रुड़की इंजीनियरिंग आईआईटी नहीं था, अलग था, समझे। अब वो क्या है आईआईटी में इंक्लूड हो गया, तो पुराने पुराने क्वेश्चन उसमें आ जाते हैं। तो देखिएगा कि जैसे कह रहा addition of hydrogen halide to alkene involves in the following sequences. कभी भी ध्यान है, पहला वर्ड है एल्कीन। एल्कीन का मतलब कार्बन कार्बन के बीच क्या होना चाहिए, डबल बॉन्ड होना चाहिए। क्या होना चाहिए? अगर कार्बन कार्बन के बीच बेटा डबल बॉन्ड है, कार्बन कार्बन के बीच क्या है, डबल बॉन्ड है, ठीक है, और कोई भी रिएक्शन हो, ठीक, first of all attacking species होता है इलेक्ट्रोफाइल। क्या अटैक करेगा? इलेक्ट्रोफाइल। मान लीजिए सपोज that आप इसको जैसे टेंथ में पढ़ाया जाता है, ये एल्कीन है, ठीक है, अगर इसकी रिएक्शन HCl से हो तो प्रोडक्ट आप लिख सकते हो क्या, एक H यहां जोड़ा और यहां इसके साथ Cl जोड़ दिया, ठीक है, तो ये एडिशन इसका प्रोडक्ट हुआ। लेकिन मैकेनिज्म अगर नहीं आती तो नहीं कर पाओगे। यहां पे क्या कह रहा है कि जो एच सी, ये हमारा एथीन है, इसकी रिएक्शन H plus और Cl और इस प्लस को क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोफाइल। पॉजिटिव जो भी होंगे वो क्या कहलाएँगे? इलेक्ट्रोफाइल। इलेक्ट्रोफाइल का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंसी, इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी मतलब प्लस है, तो कहाँ अटैक करेगा? वो वहाँ अटैक करेगा जहाँ पे डबल बॉन्ड है, तो वहाँ पे अटैक करेगा। तो सबसे पहले कौन अटैक करता है? इलेक्ट्रोफिलिक। तो ये कह रहा है कि जैसे मान लो ऑप्शन है nucleophilic attack followed free radical, electrophile attack followed free radical, ठीक है, nucleophile attack followed by electrophile attack और electrophilic attack followed by nucleophilic attack. पहले इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है, उसके बाद तब न्यूक्लियोफाइल। पहले कौन सा अटैक करेगा? इलेक्ट्रोफाइल। जैसे ये अटैक किया तो H plus ion कहाँ अटैक करेगा? जहां डबल बॉन्ड है। तो जब डबल बॉन्ड में H plus ion attack करेगा, H plus ion तो इस टाइप का होगा, सिंगल बॉन्ड H। फिर ये रिंग बन जाए तो रिंग ओपनिंग रिएक्शन होती है। इसने इसको दिया, ये प्लस ये माइनस ये न्यूट्रल हो गया तो सी एच थ्री। अब क्या होता है, इसको तो इलेक्ट्रोफाइल कहते हैं, तो दूसरा क्या होगा बेटा? न्यूक्लियोफाइल। न्यूक्लियोफाइल कहाँ अटैक करेगा? माइनस इस प्लस पे अटैक करेगा, तो क्या हो जाएगा? C H three C H two C L. तो पहला कॉन्सेप्ट है कि जो भी एल्कीन होती है वो रिएक्शन होती है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। लेकिन यहाँ पे क्या था, दो वर्ड दे दिए, electrophile attack followed by free radical, electrophile attack followed by nucleophile. तो एक इलेक्ट्रोफाइल बनता है, दूसरा न्यूक्लियोफाइल बनता है। तो कभी भी ध्यान रहे, मान लीजिए क्वेश्चन आ जाए, बदल जाए कि जनरली एल्कीन गिव्स, तो क्या लिखोगे? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। क्या लिखोगे? Electrophilic addition reaction. Alkene कैसी रिएक्शन देती है? Electrophilic addition reaction. क्यों? Because first of all attacking species is electrophile. Electrophile plus वाले जो होते हैं वो electrophile means electron deficient, electro, electron deficient वही होगा जिसमें पॉजिटिव चार्ज होगा। तो सबसे पहले कौन अटैक करेगा? प्लस वाला, उसके बाद माइनस, और माइनस को क्या कहेंगे? न्यूक्लियोफाइल। तो करेक्ट आंसर हमारा बेटा डी वाला होगा, ठीक है, डी वाला इस टाइप का इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अगला कह रहा है ये पहला, पहला तो ये देखा करो, कोई भी रिएक्शन आए तो पहले रिएक्शन को देखो, ऐसा नहीं कि आता नहीं तो देखते रह जाओ, देखो बस ऐसे, ऐसा नहीं है। पहले ये देखो कि है क्या, कार्बन कार्बन के बीच बेटा क्या है? ट्रिपल बॉन्ड है। क्या है? ये तीन बॉन्ड लिखे, ट्रिपल बॉन्ड लाइन नहीं खींची होती, बॉन्ड होते हैं, ठीक है, ट्रिपल बॉन्ड है और इसका हाइड्रेशन है। ये ना लिखा होता, ये लिखा होता तब भी वाटर से रिएक्शन कराते, तो वाटर से रिएक्शन कराते इसकी, तो क्या होता है, ये ट्रिपल बॉन्ड, ये ट्रिपल बॉन्ड है हमारा, ये देखिए ट्रिपल बॉन्ड है, ये ट्रिपल बॉन्ड है, और जब ये ट्रिपल बॉन्ड है इसकी रिएक्शन वाटर से कराएँ H plus और ओ एच माइनस पार्सली वैसे होता है, ठीक है। तो क्या होता है, ये दोनों सिमेट्रिकल हैं, कहीं भी ऐड कर दो। अगर हम इस H को यहाँ पर ऐड करें तो क्या होगा, सी एच टू, फिर डबल बॉन्ड सी एच और ओ एच हम यहाँ पर ऐड करा दें, ठीक। अब इसे कहते हैं एल्कीन और ये अल्कोहल, तो इन ऑल, इनॉल फॉर्म होता है, इनॉल, ठीक है, इनॉल फॉर्म होगा, कीटोनॉलिक टॉटोमेरिज्म होगा, प्रोटॉन ट्रांसफर होगा, ये प्लस इस कार्बन माइनस पे आ जाएगा, तो क्या हुआ, C H three C H और डबल बॉन्ड हो, जिससे एसिटल्डिहाइड कॉमन नेम और I P C name ethanal, तो एसिटल्डिहाइड बनता है। इसका आंसर डी हो गया। और भी आपको बताएं, केवल ये एल्काइन में एसिटल्डिहाइड बनेगा, बाकी कोई भी एल्काइन होगी तो सब में कीटोन बनेगा। कैसे? मान लीजिए ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए। सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए, और वाटर लिखा हो या ना लिखा हो, वाटर लिखा हो या ना लिखा हो, केवल H G S O four लिखा हो और ये लिखा हो तो समझ लीजिए वाटर से रिएक्शन होगी। देखो ये कॉन्सेप्ट है ट्रिपल बॉन्ड, ये ट्रिपल बॉन्ड, ये एथाइन कहलाती, ये बेटा प्रोपाइन कहलाती है, वाटर से रिएक्शन होगी। अच्छा ये सिमेट्रिकल नहीं है, ये सिमेट्रिकल नहीं है, ये वाली सिमेट्रिकल थी, तो अब इसमें निगेटिव जो है वहां पर ऐड करेंगे, ये मोर स्टेबल कार्बोकैटायन होगा। तो क्या होगा बेटा, सी एच थ्री सी, यहाँ पर ओ एच है और double bond C H two, ये इनॉल है, कीटोनल टॉटोमेरिज्म होगा, तो बन गया हमारा क्या, एसीटोन। तो प्रोपाइन बनाएगी कीटोन, लेकिन केवल ध्यान रहे अगर एथाइन है, इसको एसिटिलीन भी कहते हैं। ये हमारी एसिटिलीन क्या बनाएगी बेटा, एसिटल्डिहाइड। बाकी कोई भी एल्काइन हो, जैसे प्रोपाइन या ब्यूटाइन कह दे, ब्यूटाइन मतलब अगर ब्यूटाइन टू कह दे या ब्यूटाइन वन कह दे, सब में कीटोन बनेगा। वो देखिएगा कैसे, ये देखिए अब सिमेट्रिकल है, सिमेट्रिकल मतलब ये ट्रिपल बॉन्ड से दोनों इक्वल हैं, तो H को चाहे इधर जोड़ें, OH इधर ऐड कर दें, अगर H को इधर जोड़ेंगे तो OH इधर ऐड करेंगे, तो देखिए क्या, क्या होता है, ये बेटा सी एच थ्री हो गया C, और यहाँ पे H हो गया डबल वन सी, और ये OH हो गया और सी एच थ्री। अब इसे कहते हैं इनॉल, इन माने डबल बॉन्ड, ऑल माने क्या होता है, अल्कोहल, तो कीटोन टॉटोमेरिज्म होगी, H plus ion बेटा ट्रांसफर होके यहाँ आ जाएगा, तो C S three C H two और C double bond O C S three, तो कीटोन हो गया। तो पहला ये है, इसको छोड़कर बाकी सब कीटोन बनाएंगे, लेकिन ये बनाएगी एल्डिहाइड, दो कार्बन है तो एसिटल्डिहाइड, तो इसका करेक्ट आंसर ये होगा। ओके, अब देखिए क्या, क्या होता है नेक्स्ट है। अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, यहाँ ओजोनोलिसिस है, तो ये रिएक्शन ओजोनोलिसिस की ओजोन ये है। पहले बात तो ये फिर वही देखो इसकी शकल सूरत, इसमें ये देखो कि ये अपनी शकल सूरत नहीं, इस क्वेश्चन की शकल सूरत देखो, ये एल्कीन है, एल्कीन का मतलब डबल बॉन्ड है, ठीक है, और ओजोन है। तो सबसे पहले डबल बॉन्ड जो होता है, ओजोनोलिसिस क्या होता है, जहां डबल बॉन्ड अगर है तो वहां पे फर्स्ट ऑफ ऑल अटैक करेगा। तो डबल बॉन्ड हमारा देखिए, ये हमारी प्रोपीन है, ये प्रोपीन है, ओजोनोलिसिस मीन्स ओजोन से रिएक्शन होगी और ये ओ के तीन एटम इससे जुड़ेंगे, इस टाइप का, एक ऑक्सीजन यहाँ जुड़ गया, एक ऑक्सीजन ये यहाँ कार्बन, एक इसके बीच में हो गया और H है और इससे दो हाइड्रोजन है, जरा ध्यान से देखो, इसे कहते हैं ओजोनाइट पहला। उसके बाद अब यहां से क्लीवेज होगा, लेकिन रिडक्टिव जिंक ना हो, अगर ये है तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा तो इसको एसिटिक एसिड में, इसको फॉर्मिक एसिड में कन्वर्ट कर देगा, एच टू ओ टू में, इसको एसिटिक एसिड और इसको फॉर्मिक एसिड एस सी ओ एच में फॉर्मिक एसिड। तो क्या होता है, एसिटिक एसिड कहीं लिखा है, एसिटिक एसिड ये और फॉर्मिक एसिड ये हो गया। करेक्ट जो होता है वो सी और डी है, तो सी डी में ये आ जाएगा, क्योंकि ये क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अगर भूल के रिएक्शन बदल जाए, सपोज that बेटा अगर ऐसा हो सी एस थ्री और यही सब कुछ यही हो, सब कुछ यही हो, ओजोन हो, बस यहाँ पे क्या लिखा हो, Z N oblique H two O, यहाँ था H two O two, reductive zinc है, तो ओजोनोलिसिस हम आपको और डिटेल जो रेगुलर क्लास चल रही हो उसमें इतना सिखा देंगे कि आप कभी भी ओजोनोलिसिस, चूंकि ओजोनोलिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑक्सीडेशन की रिएक्शन है, अगर ये है तो क्या होता है, आ, तब हमारा यहाँ से क्लीवेज होगा, C S C C H O as ethanal बन जाएगा और एक सी एच टू ओ जिसे कहते हैं मीथेनल बनेगा। लेकिन यहाँ पे रिडक्टिव जिंक अगर है, लेकिन अगर यहाँ चूंकि बी एच यू में इसने हाइड्रोजन परऑक्साइड डाल दिया, ये क्या होता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इसको ऑक्सीडेशन एसिटिक एसिड में, इसका फॉर्मिक एसिड में, तो एसिटिक एसिड और फॉर्मिक एसिड ये वाला सी हो जाएगा, एसिटिक एसिड और फॉर्मिक एसिड, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए, अभी ये भी बहुत अच्छा सवाल था। अब देखो ये आईयूपीएसी नेम है, आईयूपीएसी में कार्बन की काउंटिंग वहाँ से करते हैं जहाँ से साइड चेन और लॉन्गेस्ट चेन भी हो। लॉन्गेस्ट चेन लेते हैं और साइड चेन भी पास हो। तो लॉन्गेस्ट चेन अगर लेंगे तो देखो इधर से काउंट करेंगे, ये हमारा नंबर वन कार्बन है। देखिए ये जैसे नंबर वन कार्बन है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, सिक्स सेवन ये हो सकता है, सिक्स सेवन ये हो सकता है, सिक्स और सेवन। भाई हमने देखिए वन टू थ्री फोर, देखो अब देखिए क्या हो कि जैसे हमने कहा one two three four five six seven, एक तो हमने ऐसे लिख दिया। अब हम आपको ऐसे बता रहे हैं इसका नेमिंग ऐसे भी हो सकता है। देखिए जैसे मान लीजिए ये लिखा है ये, और यहाँ पे ये इसका मतलब ये दो साइड चेन है और इस टाइप का ये। तो देखो जैसे मान लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, और अगर हमने इधर से किया तो हमारा देखो एक दो तीन, जहाँ से साइड चेन पास हो वहाँ से काउंट करेंगे फोर फाइव सिक्स सेवन। अब थ्री पे इधर, इधर देखो तीसरे कार्बन पे ये चीज क्या है, यहाँ पे कार्बन यहाँ ये एथाइल हो गया। तो पहले तो हम शॉर्ट लिख दें three ethyl alphabetical name, three ethyl लिखा, फिर फोर पे दो मेथाइल है, ये, ये ऐसे लाइन खींची हो ऐसे तो मेथाइल, तो four comma four di methyl di methyl, दो मेथाइल ग्रुप हो गए। और ये क्या है, कार्बन सात है तो हेप्टेन, हेप्टेन। आप देखिए चेक करें कि कौन सा है, तो देखो यहाँ पे है थ्री एथाइल, थ्री एथाइल लिखा हुआ है, फोर फोर डाई मिथाइल हेप्टेन, तो हमारा जो है वो डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, three ethyl four four di methyl heptane. जहाँ से साइड चेन पास हो, जैसे ये वाली साइड, ये, ये काउंटिंग गलत थी क्योंकि पांचवें पे आ रहा, चौथे पे आ रहा, पाँच और चार चार को four plus four plus five, side chain का समेशन आठ, आठ पाँच तेरह, थर्टीन हो गया। यहाँ पे देखो तीन पे साइड चेन है और दो बार चार पे है, तो कितना हुआ आठ तीन कितना हुआ ग्यारह हुआ। जहाँ साइड चेन का समेशन कम होता है वहाँ से काउंटिंग स्टार्ट करते हैं। ओके, तो ये हमारा ये आईयूपीएसी नेम है, ये तो सिंपल है, ठीक है। और देखो क्वेश्चन सब कुछ है, ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन आ गया है। ये रिएक्शन पहली बात तो ये देखते हैं कि which intermediate is formed, intermediate form. हमने कहा आपसे बार-बार कह रहे हैं कि BHU स्टैंडर्ड या आईसीआर का पढ़ना हो तो पुराने पिछले क्वेश्चन आईआईटी के जरूर आते हैं। ये आईआईटी के रिएक्शन मैकेनिज्म का क्वेश्चन है, ये हाफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन। पहले तो देखो क्या है, एक तो, एक तो ये अल्केनामाइड है, अल्केनामाइड हमारा ये है R C N H two. ये बार बार, मतलब ये ऐसा नहीं है कि किसी में एक बार हो, बार बार, मतलब बहुत बार, बहुत बार क्वेश्चन आता है। देखिए क्या होता है, जैसे एल्केनामाइड रिएक्शन एक्चुअली में ये होती है R C O N H two. अब रिएक्शन देते थे हर एक एग्जाम में, बी are to कर दिया और यहाँ पे फोर एन एच या के एच कर दिया, ठीक है। तो इस हाफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन का एक कॉन्सेप्ट है, सी ओ हट जाता है तो एमाइंस बनती है। ये एमाइन लड़कों ने याद कर लिया। एक बार आईआईटी में पूछ लिया गया था, अगर मतलब कि इसमें एन एच या के एच के कितने मोल लिए गए, तो चार लिखेंगे। ये जेईई मेंस में एक बार आया था, हाफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन में के एच के या एन एच के कितने मोल लेते हैं, तो फोर, ठीक है, जेईई मेंस में। लेकिन इसी को पहले आईआईटी में पूछा गया था रिएक्शन हो कैसे गई, तो इंटरमीडिएट बीच वाला क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो क्या होता है, इसकी मैकेनिज्म आनी चाहिए। अब मैकेनिज्म में R C O N H two है, R C O N H two है ये, और ये बी are to है, ये बी are to है, ठीक है। अब क्या होता है, तो पहले बेटा इसके रिएक्शन इसमें R C O N H N H B R ये होगा और प्लस एच बी आर अलग होगा। तो एक तो हमारा यही R C O N H B R कहीं मिल रहा हो तो ये देख लो, ठीक, R C O N H B R, R C O N H B R, R C O N H B R, R C O N H B R ये मिल रहा है। फिर दूसरी इसकी मैकेनिज्म है R C double bond O N H B R, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो बी एच बी आर पहले बेटा इसके रिमूव होगा तो हो गया R C double bond O N. अब इसमें क्या होता है, हाफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन रीअरेंजमेंट है, ये, ये इसको दे करके ये यहाँ से माइग्रेट होके यहाँ आएगा, तो क्या हो जाएगा C double bond O double bond N और आर, एन एल्काइल, ठीक है, आइसोसाइनेट बनेगा। और इसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे, ठीक है, हाइड्रोलाइसिस करेंगे टू मोल्स लेके एच ओ एच, तब बन जाएगा आर एन एच टू, ये बनी जो प्रोडक्ट ये बना आर एन एच टू, ठीक है। और यहाँ पे ठीक अब ये हो जाएगा, अ, H two C O three, ये बन जाएगा। तो मतलब R N H, R N C O, R N C O, तो मतलब बिल्कुल करेक्ट ये है। हमने कहा आपसे ये जेई में आया हुआ है, तो BHU स्टैंडर्ड जो है रिएक्शन मैकेनिज्म भी आनी चाहिए। तो एक ये क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है, अगला है फिर iodoform test can be observed except In all. Iodoform test कौन देगा? इधर देखो बेटा, और बाई चांस क्वेश्चन है ये, आइडोफॉर्म टेस्ट का बेटर कॉन्सेप्ट क्या है? देखिए जरा, आइडोफॉर्म के लिए बेटर देखिए क्या है। आइडोफॉर्म टेस्ट के लिए जरा ध्यान से देखिए, आइडोफॉर्म टेस्ट के लिए those aldehyde और कीटोन गिफ्ट गिव्स पॉजिटिव iodoform test. वो एल्डिहाइड और कीटोन आइडोफॉर्म टेस्ट देंगे जिसमें ये ग्रुप होना चाहिए, जिसमें ये ग्रुप होना चाहिए, जिसमें ये ग्रुप है तो आइडोफॉर्म टेस्ट देगा जिस एल्डिहाइड में। अब दे-, और इसके अलावा ये तो एल्डिहाइड, जैसे मान लीजिए एथाइल मेथाइल कीटोन है, एथाइल मेथाइल कीटोन, पहली बात तो कीटोन कर दो, एथाइल है तो दो कार्बन है, मेथाइल है तो सी एच थ्री, तो ये आइडोफॉर्म टेस्ट देगा क्योंकि ये ग्रुप आ रहा है, ठीक है। अब ये कह रहा, अच्छा इसके अलावा देखिए इस वाले में देखिए ब्यूटेनोन है, ब्यूटेनोन का मतलब चार कार्बन है, ये कीटोन है, three methyl, one two three, three methyl और ब्यूटेनोन टू। तो देखिए जरा ध्यान से, ये भी हमारा आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। तो आइडोफॉर्म टेस्ट हमारा ये देगा, ये देगा। पहले बात तो ये कीटोन को सेटिस्फाइड कर रहा है ये इस कंडीशन में, तो आइडोफॉर्म टेस्ट देगा, ठीक है। अब इसके अलावा ये तो एल्डिहाइड कीटोन है, लेकिन अल्कोहल भी आइडोफॉर्म टेस्ट देते हैं। तो प्राइमरी अल्कोहल में कौन देगा? ये वाला। प्राइमरी अल्कोहल में केवल एथेनॉल देता है, और सेकेंडरी अल्कोहल वो होता है सेकेंडरी अल्कोहल में जिसमें सी एच ओ एच के साथ सी एच थ्री होना चाहिए। ये हमारा क्या आइडोफॉर्म टेस्ट देता है। अब देखो ये आइसोप्रोपाइल अल्कोहल है, तो आइसोप्रोपाइल ग्रुप क्या होते हैं? आइसोप्रोपाइल ग्रुप ये होता है, ये आइसोप्रोपाइल हुआ। अल्कोहल कह रहा है तो ओ एच, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं? C H three C H C H three और ओ एच। तो देखिए ये ग्रुप आ गया C H O H, C H O H, C H three, तो ये भी हेलोफॉर्म टेस्ट देगा। लेकिन ये आइसोब्यूटाइल, आइसोब्यूटाइल हमारा होता है सी एच थ्री, ठीक है, और इस टाइप का ये आइसोब्यूटाइल ग्रुप है, ये नहीं देगा क्योंकि इसमें ये ठीक है नहीं है। तो कह रहे हैं ये आइडोफॉर्म टेस्ट देगा, ये देगा, ये देगा, लेकिन ये आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। तो आंसर ये हो गया। ओके, अब देखिए क्या, क्या होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे ग्रिग्नार्ड एजेंट है और यहाँ पे लिखा है आर टू, यहाँ पे नाइट्राइल है। ग्रिग्नार्ड एजेंट वो होता है जिसमें आर एम जी एक्स हो, आर एम जी एक्स को कहते हैं ग्रिग्नार्ड एजेंट। ग्रिग्नार्ड एजेंट है और ये नाइट्राइल है आर सी एन, तो मतलब इसमें नाइट्राइल और ग्रिग्नार्ड एजेंट से कभी भी रिएक्शन तो कीटोन होगी, तो कीटोन जब बनेगा तो ये आ जाएगा, देखिए इस वाले में ये हो जाएगा, यहाँ पे are to लिखा है, R two C O, R two लिख दो, फिर को ये कीटोन और ये आर वन है, ठीक है, आर वन, तो R two, R two C O, तो मतलब R one C O R two, तो इसका आंसर ये हो गया, ठीक है। ये सिंपल है, ज़्यादा इसमें वो ज़्यादा नहीं दिमाग लगाना है। एक इसमें which one of the following synthetic fibre, इसमें ज़रूर हमें याद करना होता है, पॉलिस्टर जो होता है वो सिंथेटिक फाइबर है, पॉलिस्टर सॉरी, ये पॉलिस्टर हमारा, ये हमारा सिंथेटिक फाइबर है, ठीक, ये पॉलीमर्स वाला है। अब देखिए नेक्स्ट है, ये, ये बहुत अच्छा सवाल है, लेकिन यहाँ पे सवाल इन्होंने क्या है, कह रहा है the value of values of of certain reaction are minus four hundred kilo joule and minus twenty kilo joule kilo mo kilo joule mole inverse kelvin respectively, the temperature. तो ये यहाँ पे डेल्टा एच दिया है, ध्यान से देखो, डेल्टा एच दिया है, डेल्टा एच, ये देखिए डेल्टा एच दिया है, एनसीईआरटी में छपा हुआ क्वेश्चन है, NEET में मतलब कई बार आया है, ठीक है। ये फोर, ये फोर हंड्रेड है, यूनिट है बेटा किलो जूल मोल इनवर्स, ये डेल्टा एच है, और डेल्टा एस दिया हुआ है माइनस ट्वेंटी, तो डेल्टा एस क्या दिया है माइनस ट्वेंटी किलो जूल, ठीक है, mole inverse kelvin inverse, mole inverse kelvin inverse. अब, अब यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे कह रहा है कि आ, किस टेम्परेचर पे रिएक्शन क्या होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। तो पहली बात तो हमें इक्वेशन मालूम होनी चाहिए, डेल्टा जी इक्वल टू होता है डेल्टा एच, ये थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चन है, टी डेल्टा एस के। अब ये निकालना टेम्परेचर, टेम्परेचर निकालना, तो अभी ये तो कहते मालूम नहीं है, तो पहले तो इक्विलिब्रियम में निकालें, इक्विलिब्रियम ये जीरो, जीरो इक्वल टू क्या लिखेंगे, delta H minus T delta S के। तो डेल्टा ये हमारा इधर आ जाएगा, क्या आएगा minus delta H equal to minus T delta S के, तो ये प्लस हो गया। डेल्टा एच कितना दिया हुआ है माइनस फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड, और टी निकालना है, और ये माइनस ट्वेंटी ये इससे कैंसिल हो गया, तो टी हमारा आया, ठीक है, फोर हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी, ये इससे कैंसिल हो गया तो ट्वेंटी आया। तो ट्वेंटी कब आया, इक्विलिब्रियम में। अगर मान लीजिए ये होता तो ट्वेंटी इक्विलिब्रियम में होता, लेकिन ट्वेंटी से ज्यादा होगा क्योंकि डेल्टा जी स्पॉन्टेनियस के लिए ये वैल्यू क्या होनी चाहिए, निगेटिव होनी चाहिए। और डेल्टा जी निगेटिव तभी होगा ये जब ये ज्यादा हो, तो ये ज्यादा हो तो डेल्टा जी हमारा निगेटिव और डेल्टा जी निगेटिव तो स्पॉन्टेनियस, इसका मतलब इस टेम्परेचर से 20 से ज्यादा होना चाहिए, वो भी केल्विन में, तो 20 केल्विन ये उससे ज्यादा बाकी डिग्री सेल्सियस में, तो ये आंसर हो जाएगा। ओके, देखिए नेक्स्ट है, अब देखिए ये रिएक्शन दिए, ये इक्विलिब्रियम की है, इससे सस्ती और सरल कभी नहीं आ सकता है। देखिए ये reaction H two plus I two reversible to H I, which of the following is correct, इनमें से कौन सा है? केपी और केसी पूछा है। आपने पढ़ा होगा, अ, इलेवेंथ में ये एक रिलेशन होता है कि P equal to K C R T की पावर होता है, आर टी की पावर डेल्टा एक्स। ये तो बहुत बिलो स्टैंडर्ड का क्वेश्चन है। ये का मतलब होता है number of change of moles. अब इसके नंबर ऑफ मोल्स, इसकी स्टैचोमेट्रिक 1 तो 1 मोल है, इसकी स्टैचोमेट्रिक आयोडीन के आगे भी 1 लिखा है तो 1 मोल है, ये बेटा 2 है तो ये 2 मोल है। तो डेल्टा एन इसका क्या आएगा, 0 आएगा। प्रोडक्ट के मोल्स में से रिएक्टेंट के मोल्स दो, ये घटा दो, ठीक है, तो 0 सब्सट्रैक्ट करेंगे, 0 0 रखें। और आप जानते हैं इतनी तो मैथ आनी चाहिए कि किसी की पावर 0 वैल्यू क्या होती है 1, तो इतना 1 होगा तो के पी क्या होगा, के सी के बराबर होगा, के पी इक्वल टू के सी, ये पहला ऑप्शन है, है ना। तो ये 0 लेवल का क्वेश्चन है और मार मीडिया चिल्ला रही थी कि बहुत टफ आया, बहुत टफ आया, ठीक है। तो जब पढ़ोगे नहीं तो टफ तो होगा। और बहुत इतने सरल क्वेश्चन है। अब जैसे मान लीजिए ये वाला है, बफर सोल्यूशन है। बफर सोल्यूशन एक तो पहले तो जब, जब कोई स्कूल ही नहीं गया तो उसको ये, या कहीं पढ़ा ही नहीं या खुद नहीं पढ़ा तो बफर सोल्यूशन के बारे में नहीं मालूम है कि बफर सोल्यूशन होते क्या हैं। तो बफर सोल्यूशन दो solution which has pH remains constant when addition of some drop of acid और बेस। पीएच पहली बात तो ये भी आ सकता है कि पीएच जिसकी कांस्टेंट होती है वो बफर सोल्यूशन कहलाते हैं। बफर सोल्यूशन टू टाइप्स हैं, एक एसिडिक बफर और दूसरा बेसिक बफर। तो यहाँ ब-, buffer solution maximum equal concentration of weak base, तो ये पढ़ के ही आंसर आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे मिसप्रिंट जो है वो हो गई है। यहाँ पे यहाँ जो के है वहाँ, ठीक है, ए, ए जैसे के ए, हाँ मतलब ये दिया हुआ है तो ये ब-, करेक्शन करके ही हमने इसको करा दिया था। तो देखो पहली बात तो बेसिक बफर है, इधर देखो बेसिक बफर कैसे है, वीक, पहला वर्ड वीक, अगर वीक एसिड होता तो एसिडिक बफर, वीक बेस लिखा है इसका मतलब क्या है, बेसिक बफर है। और बेसिक बफर में क्या होता है बेटा, P O H equal to होता है पी के बी।
plus log concentration of salt upon base. अब बात आती है कि बेस और सॉल्ट की कंसंट्रेशन इक्वल है। देखिए ये कह रहा है solution prepare equal concentration, equal माने समान है, इन दोनों कंसंट्रेशन समान है। मान लो ये एक्स है, ये एक्स है, ये ये फाइव है, ये फाइव है, लॉग वन है, लॉग वन के लिए जीरो तो ये जीरो हो गया। अब देखो क्या होता है, पी के बी है, यहाँ तो के है, ठीक है। आप जानते हो क्या है, P K, P K plus P K B equal to होता है 25 डिग्री सेल्सियस से 14। अगर किसी का के, के दिया है, के ये दिया है बेटा, तो पी के पूछे तो कितना होगा, पी के हो जाएगा 9, ये 9 कर दो, तो अगर 9 कर देंगे तो पी के बी हमारा कितना होगा, 5 आ जाएगा। यहाँ 5 रख दो, यहाँ 5 रखेंगे तो पी ओ एच हमारा कितना आएगा, 5, और we know that P H plus P O H equal to 14। अब इसमें पूछा पी एच है तो पी ओ एच 5 आ गया, तो यहाँ पे 5 रखा और ये 14 है तो पी एच, तो पी एच हमारा कितना होगा, 14 माइनस 5 इक्वल टू कितना होगा, 9। तो आंसर ये आ गया 9। लड़कों ने हमने देखा है लगा दिया किसी किसी ने, मतलब उस कॉन्सेप्ट के हिसाब से, लेकिन इसमें ये थोड़ा सा यहाँ पे पी, वहाँ पे के बी लिखा है तो वहाँ पे उसकी जगह के होना चाहिए। तो एक ये हो गया बफर सॉल्यूशन का, बहुत डिटेल है, आगे इसको बताएँगे। अब देखिए यही हमने कहा था रुड़की इंजीनियरिंग का ये क्वेश्चन है और बहुत सरल क्वेश्चन है, प्रैक्टिस इसकी चाहिए। कह रहा ethylene glycol used as a anti freeze, मतलब जैसे कोल्ड कंट्री में, ठंडे देशों में क्या होता है कि कार are में पेट्रोल या डीजल जम जाता है, तो उसमें एंटी फ्रीजर मतलब फ्रीज जमे ना, उसमें वो डाल दिया जाता है, ठीक है। वो देखो कोल्ड क्लाइमेट लिखा है, एथिलीन ग्लाइकॉल डाला जाता है जिससे पेट्रोल या डीजल ना जमे, अगर जम जाएगा तो उसको फ्यूल नहीं मिलेगा तो कार are बंद हो जाएगी, ठीक है। तो कह रहा है कोल्ड कंट्री में क्या होता है, ये एथिलीन ग्लाइकॉल मतलब ऐड किया जाता है। अब कह रहा है एथिलीन ग्लाइकॉल, ठीक, cold climate, mass of ethylene glycol, ethylene glycol का वेट निकालना है, एथिलीन ग्लाइकॉल का मास निकालना है, इसका मास निकालना है, which should be added 4 ग्राम उसमें वाटर मिला दिया गया। वाटर क्या होता है, सॉल्वेंट होता है, ये सॉल्वेंट है बेटा, केजी, अच्छा किलोग्राम में है, in the form of freezing, freezing इतने पे माइनस है ना, और केएफ हमारा इतना दिया हुआ है, तो ठीक। तो एक होता है formula delta T F equal to K F into molality. ये सोल्यूशन वाले चैप्टर से हम आपको पूरा डिटेल जब चैप्टर पढ़ाएँगे तो उसमें बताएँगे। डेल्टा टी एफ क्या होता है, जीरो माइनस टी एफ होता है। के एफ तो जानते हो क्या है, 1.86 है, ठीक है। मोलैलिटी क्या होती है, वेट in gram upon molecular weight और weight of solvent in KG, solvent का वेट केजी में होना चाहिए और वो ऑलरेडी वाटर हमारा सॉल्वेंट है, तो टीएफ हमारा क्या माइनस सिक्स है, तो माइनस माइनस क्या होगा सिक्स आ जाएगा। ये बेटा वन पॉइंट एट सिक्स है, वेट निकालना है उसको एक्स मान लो। ये किसका, एथिलीन ग्लाइकॉल का मोलर मास 62 है, 62 और ये 4 केजी है, वाटर हमारा 4 केजी, इसका मल्टीप्लिकेशन इधर करेंगे तो एक्स हमारा कितना आ जाएगा six into four into sixty two upon one point eight six, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो 800 एग्जैक्ट आ रहा, 800 ग्राम आ रहा, तो इसका आंसर बी होगा। ये बस वही है, है उसमें बहुत टफ नहीं है, बस ये है अच्छा चूंकि ये ट्वेल्थ में है, ट्वेल्थ में है ये, लेकिन क्या होता है ट्वेल्थ में कोई सीरियसली पढ़ता नहीं है, और ये पु-, पहले मतलब चूंकि सरल इजी मतलब क्वेश्चन थोड़े से आते थे, अब ठीक है इस टाइप का हो गया, तो ये सोल्यूशन हो गया। अब देखिए नेक्स्ट है, देखो यहाँ पे एक चैप्टर है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री ट्वेल्थ का होता है। यहाँ कह रहा है कि वैसे लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस होना चाहिए एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन, इसकी दी है, इसकी वैल्यू दी है। देखिए लिमिटिंग मोलर, देखिए कितना सरल ये भी है, ये तो ऐसे जेईई मेंस में भी आ चुके हैं और एनसीईआरटी में भी छपे हुए हैं। लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस दिया है, लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस किसका दिया है, ये दिया है सीएल, और ये इ-, इतना सरल सवाल सी ओ ओ एन ए मतलब सी ओ टू है, सी ओ टू एन ए की वैल्यू कितनी है 224। Limiting molar conductance of N A C L का दिया है, एन ए सी एल का, एन ए सी एल का दिया हुआ है 38.5, 38.5 ये एन ए सी एल का है, एन ए सी एल का, ठीक है। और एच सी एल का है limiting molar conductivity of H C L, H C L का दिया हुआ है, एच सी एल का 203, 203 है, ठीक है, 203 है। अब इसका निकालना है, ठीक है, हमें निकालना किसका है, लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी ऑफ इस वाले का, सी एल है, सी एच टू है, मतलब सी ओ टू, सी ओ टू का मतलब सी ओ एच, इसका निकालना है। तो कितना सरल है, देखो जरा ध्यान से, ये Na हटाना है, Na हटाना है तो ये उसकी जगह H लाना है, Na ये हटाना है तो Na ये अलग सब्सट्रैक्ट कर दो, और ये HCl वाला H तो इन इसको, इसको ऐड कर दो, इसको माइनस कर दो। मतलब लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी, अगर हमें Cl और C H two C O two N A ला, मतलब H लाना है तो क्या होगा, इसको इसमें 224 है ये, ठीक है, ये HCl है 203 और उसमें से 38.5 सब्सट्रैक्ट कर दो, तो देखिए ये हमारा 224 है और 203 है, ये बेटा 7 आया, ये 2 आया, ये 4, उसमें से 38.5 सब्सट्रैक्ट कर दो तो यहाँ 0.5 आएगा, यहाँ 6 में से, अ, 16 में से, अ, 8 गया तो 8 बचा, ठीक है, और यहाँ पे, अ, 12 में से 3 तो 9 बचा और 398 के लगभग, ठीक है, 3 3 मतलब ये आ जाएगा। फिर से इसमें, इसमें केवल ये आपको एडिशन करना है। देखिए एक तो 224 है, फिर से देख लीजिएगा, ये 224 है, उसमें से ये, ये हमारा 203 ऐड करना है, 203 ऐड करना है तो ये 7 आएगा, ये 2 है और ये 427 आया। उसमें से हमें सब्सट्रैक्ट करना है क्या 38.5, तो 427 में से 38.5, तो वैसे अब ऑप्शन आप देख लो कि यहाँ पे मतलब कि 400 में से, और ये अगर 400 होता तो 300 के लगभग आता, तो 300 से ही तो कुछ ज़्यादा होगा। फिर से देख लीजिएगा, इसमें आएगा बेटा 5, ठीक है, और यहाँ 6 बचा तो 16 हो गया, 16 में से 8 तो क्या बचा, 8 बचा, और यहाँ पे, अ, 1 बचा, ठीक है, 1 तो 11, 11 में से 3 तो बचा 9, ठीक है, नहीं 8 बचा, और ये 3, 388, ये अलग करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल है, कोहलराउश लॉ है, उसके एप्लीकेशन से आता है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है, अ, ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का, ठीक है, वो भी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का दो क्वेश्चन आ गए। अब देखो क्या होता है, कॉपर सल्फेट, एक कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन इलेक्ट्रोलाइज फॉर 10 मिनट, 10 मिनट के लिए, 10 मिनट में करंट इतने एम्पियर है, ठीक है। What is the mass of copper deposit at cathode. पहली बात तो ये ध्यान रहे कि कॉपर सल्फेट है, कॉपर सल्फेट का आयनाइजेशन होता है बेटा कॉपर प्लस टू और S O four minus two, copper का वेट निकालना, तो Faraday first law W equal to होता है E upon F, E upon F और I T, I into T.
तो ई क्या होता है? Equivalent weight. Equivalent weight equal to होता है atomic weight upon valency, valency, ठीक है, और इंटू एफ और I into T. Atomic weight copper, copper का एटॉमिक वेट जो होता है वो 63 होता है, और वैलेंसी ये 2 चार्ज है, वैलेंसी 2, फैराडे नंबर होता है 96500, आई हमारा दिया है 1.5, ठीक है, एम्पियर में, और टाइम ऑलवेज सेकेंड में रखेंगे तो 10 इंटू सिक्सटी। अब देखो ये दो जीरो से दो जीरो कट गए, ठीक है, अब ये बचा हमारा यहाँ 6 बचा, पन, ठीक है, पंद्रह छक्के नब्बे तो 9 बचा यहाँ पे, 63 इंटू 9 और ये 2 है और 9 6 और ये दो जीरो जीरो कैसे कट गए तो ये आ गया। अब देखिए नौ त्रिक सत्ताईस सात और नौ छक्का चौवन और नौ त्रिक सत्ताईस हो गया और फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर, ठीक है, और 2 कितना हुआ फिफ्टी सिक्स, फाइव सिक्स अपान इसमें पाँच दूनी दस हो गया, छः दूनी बारह एक तेरह हो गया, नौ दूनी अठारह एक उन्नीस। अब ये वैल्यू 1930 है और ये पा-, ये है 500 मतलब 67, तो 567 का डिवाइड करेंगे 1930 में, ठीक है, तो 0 तो पॉइंट आ गया। अब ठीक है, अब इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो उसका आंसर एक से कम आएगा तो ये आ जाएगा, ठीक है, इसको भी देखना है, ठीक, सोल्यूशन करना है। अब आपको इतना तो करने चाहिए। अब ये वाला है the number of pi bond in A G C N का होल्टेज, सी एन हमारा होता है सी, सी देखिए इसमें आंसर आएगा 4। देखो सी एन जो होता है pi bond in, in the, in this complex C triple bond N होता है, ट्रिपल बॉन्ड में 2 पाई और एक सिग्मा बॉन्ड होते हैं, क्योंकि यहाँ पे सी एन 2 हैं तो 4 पाई हो जाएंगे, पाई बॉन्ड पूछा, ये आंसर हो गया, ठीक। नेक्स्ट देखिए अगला क्या है, सबसे ये सब मतलब ये आपको सबको आना चाहिए, carbon dating to determine age of earth, ठीक है, एज ऑफ अर्थ, अर्थ नहीं एज ऑफ ट्री, पेड़ की आयु ज्ञात करने के लिए कार्बन 14 का यूज होता है। बहुत से जानते हो, एक बरगद का पेड़ है, अपने यहाँ हिंदू धर्म में बरगदाई अमावस्या मतलब वो एक व्रत होता है, तो लेडीज रखती हैं कि हमारे पति की उम्र ज़्यादा हो, क्यों, बरगद के बराबर हो, बरगद की जो बरगद की बहुत ज़्यादा एज होती है, है ना, वो चाहे पति दुष्ट हो लेकिन चाहे जितना रोज डांटे मारे, है ना, कुछ भी करे, तो To determine age of, age of tree carbon 14 का ही यूज होता है। To determine age of earth अलग होता है, अर्थ मतलब पृथ्वी की आयु ज्ञात करने के लिए, ये सब काइनेटिक्स में है, आपको ब-, बता भी देंगे, ठीक है। मतलब ये होता है फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स होती के इक्वल टू 2.303 अपॉन टी और log base 10 C fourteen initial upon C fourteen final. ये फाइनल होता है, इनिशियल है और ये फाइनल है, तो मतलब ये हुआ, ठीक है। तो बेटा ये बहुत अच्छा, मतलब ये भी सब पुराने क्वेश्चन है, ध्यान से। अब ये देखो, which of the following is not correct, uh, um, criterion of, of the ideal solution. Ideal solution के लिए ध्यान रहे, there is no reaction at all, इसका मतलब ये करेक्ट है पहला वाला। There is no change in volume, ये वाला करेक्ट है, ठीक है, ये करेक्ट है, ये करेक्ट है क्योंकि एंट्रोपी बढ़ेगी, लेकिन delta G less than zero आना चाहिए, ये इनकरेक्ट है। तो आंसर ये हुआ, आंसर ये है, ठीक है, कह रहा नॉट है, ये तो करेक्ट है, ये सारे तीनों करेक्ट हैं, लेकिन ये कह रहा है इस क्वेश्चन के हिसाब से ये आंसर करेक्ट हो गया, ओके, क्योंकि आइडियल सॉल्यूशन के लिए है। अब देखिए कह रहा है ये अभी हम अब जो चैप्टर ही पढ़ा रहे हैं पीरियडिक प्रॉपर्टीज, कह रहा है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीजेस, कह रहा है कि इनमें से select correct statement, electronegativity decreases from top to bottom, तो ये सही है, electronegativity top to bottom decrease करेगी, ठीक। फिर कह रहा है ionization enthalpy increases from top to bottom, ionization enthalpy decrease करती है, तो ये इनकरेक्ट हो गया, ठीक है, ये अब ये इनकरेक्ट है। फिर कह रहा है electronegativity decreases from electron, electronegativity, bar bar electronegativity decreases from left to right, electronegativity increase करेगी, ठीक है। और ये हुआ electron, electronegativity decreases from top to bottom, electronegativity top to bottom क्या होती है ग्रुप में, डिक्रीज होती है, सही है। Ionization enthalpy increases from top to bottom, ये गलत है, ठीक है, ये मतलब डिक्रीजेस करेगा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज करती है, ये भी गलत है। Ionization enthalpy decreases from, uh, left to right, तो आयनाइजेशन एंथैल्पी क्या, ये इंक्रीज होगा, ये सही है, तो इसमें से करेक्ट है, तो ये आंसर हो गया, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट है अगला, कह रहा है इनमें से कौन सा गलत है। लिथियम, इसकी हाइड्रेशन एनर्जी ये छोटा साइज है, ठीक है, ये एल आई हमारा लिथियम है, तो ये इसका छो-, छोटा साइज है तो हाइड्रेटेड जल्दी हो जाएगा, ये सही है, ठीक है। और लिथियम नाइट्रेट को हीट करते हैं तो ये भी सही है क्योंकि मोनोऑक्साइड बनाएगा। लिथियम is the strongest, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी मेटल में लिथियम सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग होता है, एजेंट होता है, क्योंकि इसका ई नॉट वैल्यू क्या होती है, minus three point zero four electron volt, जिसका ई not more negative होता है, स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होगा। इसका मतलब क्या हुआ, ठीक है, ये वाला हमारा जो है L I two combined with oxygen, ये मतलब ये जो है वो कह रहा है इनकरेक्ट है, तो आंसर ये हुआ, ठीक है, ये सही है, उसका स्टेटमेंट ये सही है, ठीक है, और ये भी सही है, बस क्या है ये हमारा जो है ये वाला वो मतलब इनकरेक्ट है, तो इसके हिसाब से सही है, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट है, कह रहा है which of the following electron deficient, अभी बार बार बता रहे हैं इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट क्या होता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन की कमी हो। तो इलेक्ट्रॉन सामने दिख रहा है बेटा बी सी एल थ्री है, बी सी एल थ्री, ठीक है, ये बोरॉन ट्राइक्लोराइड इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट है, बोरॉन लिखा है, ठीक है। इससे NEET में भी क्वेश्चन आया था, देखो इधर देखो NEET में भी, आ, सिमिलर होते हैं। इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट, एक बॉन्ड का मतलब दो इलेक्ट्रॉन, ये दो इलेक्ट्रॉन हो गए और ये दो इलेक्ट्रॉन हो गए, तो इलेक्ट्रॉन के नंबर टोटल कितने हो गए, सिक्स इलेक्ट्रॉन हो गए, ठीक, सिक्स इलेक्ट्रॉन होना चाहिए आठ, तो इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट माने कमी, ठीक, ये होगा कमी लिखा हुआ हिंदी में भी, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट है पानी, मतलब वाटर, वाटर के लिए हमें चाहिए क्या, एक तो, अ, सब जो मतलब उसमें दिक, मतलब जो बेकार, मतलब बेकार जो हो उसको हटाना है, तो कैडमियम नहीं होना चाहिए, है ना। कैडमियम क्या होता है, वो ड्रिंकिंग वाटर के लिए मतलब कि बेटर नहीं है ना, क्रोमियम और कैडमियम नहीं होना चाहिए। तो कह रहा है कि न्यूनतम मतलब ये कंसंट्रेशन होती है, ठीक है, उसको फिर और हाइड्रेटेड किया जाता है जिसको अच्छी तरह, ठीक है, बनाने के लिए। अब कह रहा ये केमिकल बॉन्डिंग का है, केमिकल बॉन्डिंग का कह रहा है कि ये तो सामने सामने दिख ही रहा है, दिख ही रहा क्या कि ये जो होता है ऑक्सीजन की जो पैरामैग्नेटिक करेक्टर है वो कह रहा है एमओटी से एक्सप्लेन किया जाएगा, वीवीटी से नहीं, बाकी सब वीवीटी से हैं, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी से एक्सप्लेनेशन होते हैं ये, लेकिन ये कह रहा है जो O2 है ऑक्सीजन है पैरामैग्नेटिक, क्योंकि इसका बॉन्ड ऑर्डर टू होता है तो दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये एमओटी से एक्सप्लेन होगा, होगा। ये वीवीटी से, ये वीवीटी लिखा है वैलेंस बॉन्ड थ्योरी, वीवीटी ये लिख दिया हमने, वी फिर बी फिर टी, और ये सारे वीवीटी से हैं लेकिन ये एमओटी से, तो यही कह रहा है कैन not be explain, इसके हिसाब से होगा, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, ये कह रहा कि which one of the following spontaneous oxidize in air. Phosphorus के बारे में आप देखिएगा, अगर यूट्यूब में देखेंगे और फॉरेनर की देखेंगे तो वो एक्सपेरिमेंट करके दिखाते हैं, तो जो फास्फोरस होता है बहुत जल्दी से मतलब, अ, जो है वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा, ठीक है, फास्फोरस इजीली ऑक्सीडाइज हो जाएगा, ठीक है, वाइट फास्फोरस ये हो गया। अब देखिए नेक्स्ट है अगला, अगला देखिए क्या है कि अगला क्वेश्चन है, ये देखो कह रहा है कि which of the following element does not show any positive oxidation state of any of the compound. तो सबसे ज़्यादा ये होता है, यही मतलब जो फ्लोरीन है, अ, फ्लोरीन, जो फ्लोरीन है बेटा वो देखिए, fluorine does not show any, हम आपको लिखाएंगे भी, fluorine does not show any positive oxidation state except of O F two, O F two में होती है और ओ टू एफ टू में, ओ टू एफ टू में। तो फ्लोरीन डज नॉट, ये स्टेटमेंट है, fluorine does not show any positive oxidation state except of O F two और ओ टू एफ टू, तो आंसर ये हो गया, ठीक। नेक्स्ट अगला देखिए, given below two statement, one is labeled as assertion, assertion A and other is labeled as reason R. Sulfide ion cannot be detected by acidic. तो सल्फाइड आयन डिटेक्टेड होता है बेटा जब S minus two detected होगा एसिडिक कंडीशन में, can not be detected, तो पहला रॉन्ग है मतलब फॉल्स है, ठीक है, और दूसरा जो है वो ए-, अब चूंकि एसिड है तो अगर मान लीजिए एस माइनस है, इसको H प्लस आयन मिल जाए तो एच एस माइनस बन जाएगा, तो ये ट्रू है, ये इसका है, इस टाइप का कर लीजिए। ओके, तो बेटा ये हो गया आपका कंप्लीट, अ, 2021 का BHU का, और ठीक है, इसके बाद हम आपको NEET IIT सब पूरा, ठीक है, डिटेल्स में देते रहेंगे क्वेश्चन, ठीक है, और इसी से फिर आगे क्लास में भी, अ, बताते रहेंगे, इसका और डिटेल पढ़ाएंगे और भी डिटेल, ठीक है, सब लोग कस के मेहनत से पढ़ें, है ना, थोड़ा पोटेंशियल अपने आप को, अपनी पोटेंशियल स्ट्रांग करें, ऐसा नहीं कि मतलब पता चले कि दिन में है ना, दिखाई नहीं दे रहा। Okay done.